अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी किसी भी परिवार के अंदर ये खबर पहली बार आती है कि उनकी होने वाली बहू या फिर पत्री मा बनने वाली है और गर्बवती है तो सब लोग एक दूसरे के साथ बैट कर ये डिसकशन करना शुरू कर देते हैं कि हमें घर की कोई भी परिशानी उस लेडी पर नहीं डालनी है जो कि गर्बवती है फिर चाहे वो आपकी बभू हो भावी हो या पिर पत्नी ही क्यों ना हो क्योंकि गर्बवती महिला को कूल-कूल महौल बहुत ज्यादा पसंद होता है और उसे इस चीज की जरूरत भी होती है गर्बवस्त के लिए कूल-महौल ही सबसे ज्यादा अच्छा है आई ही जानते हैं इस वीडियो के ध्वारा आप आपने अकसर देखा होगा कि कूल-महौल का मतलब केवल ही इतना ही नहीं है कि वो गर्बवती महिला को तनाव से दूर रखें. कुल महल का मतलब होता है कि गर्बवती महिला को ज्यादा गर्मी का एहसास ना हो. आपने अक्सर देखा होगा कि गर्मी की वज़े से कई लोगों की मौत हो जाती है. क्योंकि उनका शरीर गर्मी के तापमान को झेल भी नहीं पाता है. तो अल्रेडी पेट की गर्मी के अंदर होती है. अगर बाहर का प्लाइमेट और तापमान भी बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगा तो ये मिसक्यारिज का खत्रा बढ़ा सकते हैं. एक शोग से बात सामने आई है कि जब गर्म होती महिला ज्यादा तर गर्मी का एहसास करती है, दूप में ज्यादा काम करती है या पिर गर्मी होने की वज़े से सही तरीकी से महौर को और अपने रूम को एसी चला कर पंखा चला कर या फिर कूलर चला कर ठंडा नहीं कर पाती है, तो ऐसा करने से शरील का तापमान बढ़ना शुरू हो जाता है. और जैसे जैसे शरील क आपका बच्चा स्वस्त रहे और डिलिवरी के टाइम पर आप एक स्वस्त बच्चे को जनद दे सके तो क्लाइमेट पर फॉकुस करना बहुत ज्यादा ज़रूरी है. जी हाँ, अपने तनाव को दूर रखिए, अच्छा आहार का सेवन करिए, योगासन करिए, परिवार क साथ टाइम स्पेंड करिए, डॉक्टर के पास ज्यादा से ज्यादा बार जाकर हमेशा अपना चेक अप सही समय पर कराईए, दवाईयों का समय समय पर इस्तेमाल कीजिए, कोई भी परिशानी हो, तो बड़े भुजूर्गों से या फिर अपने डॉक्टर से सलह लीजिए और स्पेशली अपने घर के अंदर कूलिंग हमेशा रखिए, कूलिंग का मतलब ये नहीं है कि आप अपने एसी को कुछ ज्यादा ही कम तेंप्रेचर करके जहले, आप तेंप्रेचर को सेट करके रखिए, ताकि आपके शरीर के अंदर ज्यादा गर्मी प्रवेश नہ करे, इस वीडियो को ज़रूर देखिए और अपने व्यूस को हमार साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटिब वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए